नमस्कार, आप देख रहे हैं Deswa News और मैं हूं आपके साथ ज्योति सिन्हा। भारत से नेपाल जाने वाले लोगों के लिए एक बहुत बड़ी खबर सामने आई है। नेपाल सरकार के अधिकारियों ने भारत सरकार के अधिकारियों के साथ में बैठक की है और यह निर्णय लिया है कि 18 नवंबर को 72 घंटे के लिए, यानी कि तीन दिनों के लिए भारत नेपाल सीमा सील रहेगी। भारत नेपाल सीमा को सील करने का निर्णय नेपाल में होने वाले आम चुनाव की वजह से हुआ है। नेपाल में 20 नवंबर को आम चुनाव होना है और इसी को देखते हुए 18 नवंबर को 72 घंटे के लिए सीमा को सील करने का फैसला नेपाल सरकार ने लिया है। और ऐसे में बिहार में जहां शराबबंदी है और यहां से कई ज़्यादा लोग नेपाल पहुंचते हैं और इन सभी चीज़ों को ध्यान में रखते हुए यह फैसला लिया गया है। बैठक में लिए गए फैसले के मुताबिक भारत नेपाल में खुली सीमा से अपराधियों और चुनाव प्रभावित करने वाले तत्वों को प्रवेश नहीं दिया जाएगा। आवाजाही पूरी तरह से ठप रहेगी। भारत सरकार गृह मंत्रालय सीमा प्रबंधन विभाग के अनुसार बैठक की अध्यक्षता पूर्वी चंपारण के डीएम और नेपाल के डीएम ने संयुक्त रूप से किया। बैठक में यह साफ हुआ कि 18 नवंबर से बहत्तर घंटे के लिए सीमा सील रखी जाएगी। बैठक में पूर्वी चंपारण के डीएम ने शराबबंदी को पूर्ण रूप से सफल बनाने को लेकर क्रॉस बॉर्डर पर नियंत्रण के लिए भी चर्चा की। बैठक में सूचनाओं का आदान प्रदान पर अधिकारियों ने जोर दिया। नेपाल में होने वाले आम चुनाव को लेकर के यह फैसला लिया गया है और ऐसे में अगर कोई भी नेपाल जाना चाह रहा है तो उसके लिए ये खबर जानना बहुत ज़रूरी है। अगर आपको हमारी खबरें पसंद आए तो हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और ऐसे ही खबरों के लिए बने रहिए Deswa News के साथ।
सिर्फ खबर दिखाना Deswa News का मकसद नहीं, Deswa News की कोशिश है कि समाज की सूरत बदलनी चाहिए। Deswa News पर वीडियो देखने के लिए लाइक करें, सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन दबाना न भूलें।